Welcome to Unique Web School. इस वीडियो में हम लोग inilabs school express PHP script को इंस्टॉल करने वाले हैं, ठीक है। वो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। यहाँ पर हम लोग अगर कैटकॉन में आते हैं तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो inilabs school express school management system. यह जो स्क्रिप्ट है इसके ज़रिए आप लोग school management system क्रिएट कर सकते हो school के लिए वेबसाइट, ठीक है। यहाँ पर एंड्रॉयड के लिए ऐप्स भी अवेलेबल है और आईओएस के लिए भी, एप्पल के लिए भी ऐप्स अवेलेबल है इस स्क्रिप्ट के मदद से, ठीक है। और यहाँ पर बहुत सारा पेमेंट मेथड है, वो आप लोग सेटअप करके यहाँ से इनकम जनरेट कर सकते हो। कोई भी school को मैनेजमेंट कर सकते हो, गूगल मीट मीटिंग कर सकते हो, जूम मीटिंग कर सकते हो और यहाँ पर इस स्क्रिप्ट के मदद से कोर्स भी आप लोग सेल कर सकते हो, ठीक है। और इसका जो सेल है वो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो 2000 प्लस सेल हो चुका है। और इसका जो रेगुलर लाइसेंस है वो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो फोर नाइन डॉलर है यहाँ पर, और इसका एक्सटर्नल लाइसेंस भी यहाँ पर है, ठीक है। और इसका जो डिस्क्रिप्शन है वो आप लोग यहाँ पर देख लीजिएगा, क्या क्या एड ऑन सिस्टम है यहाँ पर देख सकते हो, क्या क्या एड ऑन है वो आप लोग यहाँ पर सब कुछ मिलेगा। बहुत सारा एड ऑन यहाँ पर है और क्या क्या फीचर आपको इस स्क्रिप्ट के मदद से मिलेगा सब कुछ इसके अंदर है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वो आप लोग खुद ही चेक कर लीजिएगा। चेक करने के बाद अगर आप लोगों को अच्छा लगे तो इस स्क्रिप्ट को आप लोग परचेस कीजिए, ठीक है। तो हम लोग इस स्क्रिप्ट का थोड़ा सा डेमो देखेंगे, इसलिए यहाँ पर हम लोग लाइव प्रीव्यू में क्लिक करते हैं और इस स्क्रिप्ट का थोड़ा सा डेमो आपको दिखाते हैं। आप लोग खुद ही देख लीजिएगा। हम लोग इस वीडियो में आपको इंस्टॉल करना देखें सीखेंगे। और यहाँ पर ट्राई डेमो इट यहाँ पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर अगर हम लोग एडमिन देखकर लॉगिन करते हैं, यहाँ पर साइन इन करते हैं तो हम लोगों को पास इस तरह का डैशबोर्ड दिखाई देगा, ठीक है। इस तरह का डैशबोर्ड दिखाई देगा। यहाँ पर स्टूडेंट, पेरेंट्स, टीचर, यूज़र सब कुछ यहाँ पर आपको मिलेगा। और इस साइट में आपका जो वेबसाइट है इसको आप लोग मैनेजमेंट कर सकते हो आपका school को, ठीक है। आ, कितना स्टूडेंट है, पेरेंट्स, टीचर, सब्जेक्ट सब कुछ यहाँ पर आपको मिलेगा और यहाँ पर डाटा शो करेगा, ठीक है। इस तरह का ये जो स्क्रिप्ट है इसका वर्क है, ठीक है। तो चलिए इस स्क्रिप्ट को हम लोग इंस्टॉल करके देखते हैं कैसे इसको इंस्टॉल करना है वो आपको हम लोग दिखाते हैं, ठीक है। तो इसको इंस्टॉल करने से पहले इसको आपको बाई करना होगा, बाई करने के बाद आपको डाउनलोड करना होगा। मैं ऑलरेडी इसको डाउनलोड करके रखा हूँ, ये हमारा फाइल है, ये जिप फॉर्मेट में है। तो ये जो जिप फाइल है इसको हम लोग हमारा जो सर्वर है उसमें अपलोड करेंगे, ठीक है। तो इसलिए हम लोग जाते हैं हमारा सी पैनल के अंदर और यहाँ पर हम लोग जाएंगे फाइल मैनेजर के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग जाते हुए फाइल मैनेजर के अंदर, फाइल मैनेजर के अंदर हम लोग लॉगिन करते हैं हमारा सी पैनल के अंदर, ठीक है। लॉगिन करने के बाद हम लोग फाइल मैनेजर में आ चुके हैं। उसके बाद हम लोग जाएंगे पब्लिक एच टी एम एल में, यहाँ पर पब्लिक एच टी एम एल में आ चुके हैं और यहाँ पर अपलोड बटन में क्लिक करते हैं।
अपलोड बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर सिलेक्ट फाइल में क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम लोग हमारा जो फाइल है उसको सिलेक्ट कर देते हैं। यहाँ पर सिलेक्ट करने के बाद हमारा जो फाइल है वो यहाँ पर अपलोड होना स्टार्ट हो चुका है। आप लोग यहाँ पर क्लियरली देख सकते हो, ठीक है। तो अपलोड होने के बाद हम हम लोगों को ये जो फाइल है इसको अनजिप करना है। अनजिप करने के बाद हम लोग इसको इंस्टॉल करने का जो भी नेक्स्ट प्रोसेस होगा वो आपको दिखाएंगे और उस प्रोसेस से आप लोग इसको इंस्टॉल कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए इसको अपलोड होने तक हम लोग वेट करते हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो हमारा जो फाइल है वो यहाँ पर हंड्रेड परसेंट अपलोड कंप्लीट हो चुका है। तो हम लोग यहाँ पर गो बैक में क्लिक करते हैं और हम लोग बैक जाते हैं। ये रहा हमारा फाइल। तो ये जो फाइल है इसको हम लोग अनजिप करेंगे फिलहाल, ठीक है। तो यहाँ पर राइट बटन क्लिक करते हैं, एक्सट्रैक्ट फाइल में क्लिक करते हैं और एक्सट्रैक्ट फाइल में अगर क्लिक करेंगे तो हमारा ये फाइल यहाँ पर अनजिप हो जाएगा। यहाँ पर आप लोग क्लियरली देख सकते हो यहाँ पर हमारा अनजिप हो चुका है। इसको हम लोग क्लोज करते हैं और अभी आपको क्या करना है, आपका जो वेबसाइट है, आपका जो डोमेन है उसको ओपन करना है, ठीक है। तो हम लोग हमारा जो डोमेन है इसको ओपन करते हैं। यहाँ पर हमारा जो डोमेन है इसको ओपन करते हैं। डोमेन को ओपन करने के बाद इस तरह का ऑप्शन आपको मिलेगा इसको इंस्टॉल करने के लिए। तो आप लोग फिर से रिलोड कर सकते हो और यहाँ पर देख सकते हो आपका जो पीएचपी वर्जन है वो सही है और यहाँ पर जो भी एक्सटेंशन वगैरह लगेगा सब कुछ यहाँ पर टिक मार्क है, यानी कि हमारा सब कुछ यहाँ पर सही है। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर नेक्स्ट बटन में क्लिक करेंगे। यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप यहाँ पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर आपका जो आप एवेंडो मार्केट का परचेस कोड है, यूज़र नेम है, वो यहाँ पर डालना है, ठीक है। तो मेरा जो यूज़र नेम है मैं यहाँ पर डाल देता हूँ, आप लोगों का जो यूज़र नेम होगा वो आप लोग यहाँ पर डाल सकते हो, ठीक है। यहाँ पर मेरा जो परचेस कोड है वो मैं यहाँ पर डाल देता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट बटन में क्लिक करना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप में क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पर आपको डाटाबेस होस्ट में यहाँ पर आपको लोकल होस्ट डालना है, यहाँ पर डाटाबेस नेम देना है, डाटाबेस यूज़र नेम और पासवर्ड यहाँ पर डालना है, ठीक है। तो चलिए इस बार हम लोग डाटाबेस को क्रिएट करते हैं और यहाँ पर डालते हैं। चलिए इस बार हम लोग डाटाबेस क्रिएट करते हैं, उसके बाद हम लोग नेक्स्ट प्रोसेस में जाएंगे, ठीक है। तो डाटाबेस क्रिएट करने के लिए हम लोग जाएंगे हमारे सी पैनल के अंदर, मेन सी पैनल के अंदर। उसके बाद हम लोग जाएंगे यहाँ पर देखेंगे डाटाबेस नाम का ऑप्शन हम लोग यहाँ पर फाइंड करेंगे। यहाँ पर देख सकते हो डाटाबेस नाम का ऑप्शन है और यहाँ पर आपको जाना है माई एसक्यूएल डाटाबेस, ठीक है। यहाँ पर आपको जाना है, यहाँ पर आपको डाटाबेस क्रिएट करना है और उसके बाद डाटाबेस का जो यूज़र है वो भी क्रिएट करना है और डाटाबेस और यूज़र को दोनों को कनेक्ट कर देना है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर क्रिएट न्यू डाटाबेस, यहाँ पर हम लोग डाटाबेस का नाम देंगे। हम लोग क्या नाम देंगे, हम लोग यहाँ पर Unique Web School यही नाम दे देते हैं, ठीक है। हमारा यूट्यूब चैनल का नाम देते हैं, आप लोग कुछ भी नाम यहाँ पर दे सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर मैं दे देता हूँ, ये हमारा डाटाबेस का नेम है। तो हम लोग क्या करेंगे, क्रिएट डाटाबेस यहाँ पर क्लिक करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ क्रिएट डाटाबेस में और यहाँ पर हमारा जो डाटाबेस है वो यहाँ पर क्रिएट हो चुका है।
इसको आप लोग सेव कर लीजिएगा। तो हम लोग गो बैक में जाएंगे और यहाँ पर डाटाबेस के लिए डाटाबेस यूज़र क्रिएट करेंगे, इसलिए हम लोग स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो एडिट न्यू यूज़र, ठीक है। तो यहाँ पर यूज़र नेम है, आप लोग कुछ भी यहाँ पर यूज़र नेम दे सकते हो। मैं यहाँ पर नाम टाइप कर देता हूँ, यही नाम U S E R user दे देता हूँ, ये हमारा यूज़र नेम है। और इसके लिए हम लोगों को पासवर्ड क्रिएट करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर पासवर्ड और यहाँ पर अगेन पासवर्ड दोबारा से आपको टाइप करना है, ठीक है। तो हम लोग क्या करने वाले हैं, हम लोग पासवर्ड को जनरेट करेंगे, इसलिए यहाँ पर पासवर्ड जनरेटर में क्लिक करते हैं और ये जो पासवर्ड हम लोग को जनरेट करके दिया है इसको कॉपी करेंगे, यहाँ से कॉपी करते हैं और यहाँ पर हम लोग दे देते हैं, ठीक है। हमारा पासवर्ड को यहाँ पर सेव करते हैं हम लोग। उसके बाद यहाँ पर I have copy में क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर यूज पासवर्ड में क्लिक करना है, तो आपका पासवर्ड यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर क्रिएट यूज़र में क्लिक करना है, यहाँ पर क्रिएट यूज़र यहाँ पर क्लिक करना है, तो आपका जो यूज़र है वो यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। तो ये रहा हमारा यूज़र। तो ये जो यूज़र है और हमारा जो डाटाबेस हम लोग क्रिएट किया है उसको कनेक्ट करना है, तो इसलिए हम लोग गो बैक में जाएंगे और यूज़र और डाटाबेस को कनेक्ट करेंगे। इसलिए हम लोग स्क्रॉल डाउन करते हैं और यहाँ पर एडेड यूज़र टू डाटाबेस यहाँ पर आपको दिखेगा, यहाँ पर आपको कनेक्ट करना है। इसलिए हम लोग हमारा जो डाटा यूज़र है उसको सिलेक्ट करते हैं। उसके बाद यहाँ पर डाटाबेस को सिलेक्ट कर देते हैं, ये हमारा डाटाबेस है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर एडेड में क्लिक करना है, तो मैं यहाँ पर एडेड में क्लिक कर देता हूँ। एडेड में क्लिक करने के बाद यहाँ पर ऑल में टिक मार देना है और यहाँ पर मैक्स चेंज में अगर आप लोग क्लिक कर देते हो तो ये आपका डाटाबेस और डाटाबेस यूज़र कनेक्ट हो जाएगा। उसके बाद ये जो यूज़र और डाटाबेस है इसको कॉपी करना है, यहाँ से हम लोग कॉपी कर लेते हैं, यहाँ पर कॉपी कर ले हैं और उसके बाद यहाँ पर हम लोग सेव करेंगे हमारा नोटपैड के अंदर, ठीक है। डाटाबेस क्रिएट करने के बाद हम लोग यहाँ पर डाटाबेस होस्ट में लोकल होस्ट डालते हैं और यहाँ पर हमारा डाटाबेस का नाम देते हैं। तो हम लोग डाटाबेस का नाम को कॉपी करते हैं यहाँ से और यहाँ पर हम लोग डाटाबेस यूज़र नेम, तो डाटाबेस यूज़र नेम हम लोग यहाँ से कॉपी करते हैं और यहाँ पर डालते हैं और यहाँ पर डाटाबेस पासवर्ड, ठीक है। तो हम लोग हमारा जो पासवर्ड है इसको कॉपी करते हैं और यहाँ पर डाल देते हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में क्लिक करना है, यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप में क्लिक करते हैं। नेक्स्ट स्टेप में क्लिक करने के बाद इस तरह का टाइम जोन सेट करने का ऑप्शन आएगा। तो हम लोग यहाँ पर प्लीज़ सिलेक्ट टाइम जोन, यहाँ पर हम लोग हमारा जो टाइम जोन है वो यहाँ पर सिलेक्ट कर देंगे, ठीक है। तो आपका जो भी टाइम जोन होगा वो आप लोग यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो मेरा जो टाइम जोन है मैं यहाँ पर सिलेक्ट कर दिया हूँ। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में क्लिक करना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं नेक्स्ट स्टेप में क्लिक करता हूँ।
और यहाँ पर साइट कॉन्फ़िगरेशन में साइट का टाइटल देना है। साइट के टाइटल में Unique Web School देता हूँ, मेरा यूट्यूब चैनल का नाम मैं यही देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर आपका जो फ़ोन नंबर है वो डालना है, तो आपका जो भी फ़ोन नंबर होगा वो आपको यहाँ पर डाल देना है, ठीक है। उसके बाद आपका ईमेल एड्रेस डालना है और यहाँ पर आपका एडमिन नेम देना है, तो मेरा जो नाम है वो मैं यहाँ पर डाल देता हूँ, ठीक है। ओके, मेरा नाम डाल दिया हूँ। उसके बाद करेंसी कोड आप लोग अगर डालना चाहते हो तो डाल सकते हो, करेंसी का सिंबल भी डाल सकते हो। तो ये सब ऑप्शनल है, ये अगर आप लोग देना चाहते हो तो दे सकते हो, नहीं देना चाहते हो तो कोई बात नहीं। उसके बाद आपका यूज़र नेम, यहाँ पर मेरा यूज़र नेम मैं डाल देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर मेरा पासवर्ड देना है और यहाँ पर आपका एड्रेस देना है, ठीक है। तो मेरा पासवर्ड मैं यही पासवर्ड देता हूँ, आप लोगों का मर्जी जो पासवर्ड देना चाहते हो दे सकते हो। उसके बाद आपका एड्रेस यहाँ पर टाइप कर देना है, ठीक है। तो आपका जो एड्रेस होगा वो यहाँ पर दे सकते हो, ये ऑप्शनल है, ये अगर नहीं देना चाहते हो तो भी इंस्टॉल होगा, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप में क्लिक करते हैं, यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप, और नेक्स्ट स्टेप में आने के बाद यहाँ पर हम लोगों का जो यूज़र नेम है वो यही है और पासवर्ड ये है, ठीक है। अगर आप लोग यहाँ पर लॉगिन करना चाहते हो, यहाँ पर please click login button finish your job. तो हमारा जो वेबसाइट है वो यहाँ पर इंस्टॉल हो चुका है, हमारा स्क्रिप्ट इंस्टॉल हो चुका है। हम लोग अभी गो टू लॉगिन इसको हम लोग क्लिक करते हैं और यहाँ पर लॉगिन ऑप्शन आ चुका है, यहाँ पर देते हैं और पासवर्ड देकर लॉगिन कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा जो लॉगिन है वो हो चुका है, यहाँ पर देख सकते हो इस तरह का हमारा डैशबोर्ड है। अभी आपको क्या करना है, ये हमारा Unique Web School आ चुका है, यहाँ पर लोगो ऐड करना है और यहाँ पर आपका जो सेटिंग वगैरह है, कैसे पेमेंट सेटिंग करोगे और कैसे स्पॉन्सरशिप अकाउंट सेटिंग करोगे, अनाउंसमेंट करोगे और ये जो सारा सेटिंग है आपका वेबसाइट का ये कैसे करोगे वो जानने के लिए कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। मैं नेक्स्ट वीडियो में इस टॉपिक के अंदर आपको वीडियो बना के दे दूंगा, ठीक है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर इस वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और हमारा जो unique web school YouTube channel है इसको सब्सक्राइब करके हमारे साथ बने रहिए। थैंक्स।